So good morning everyone. I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. So in today's The Hindu analysis, the topics that we are going to discuss are uh, SDG index. Uh, ये हम लोग डिस्कस करेंगे अभी नई uh, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स है uh, वो आपकी नीति आयोग के द्वारा रिलीज़ हुई है, तो उसके बेसिक फैक्ट्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें प्रीलिम्स uh, का प्रश्न फ्रेम हो सकता है और इन जनरल जो टॉपिक्स हैं वहाँ भी आप आर्गूमेंट के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो। टैक्स ऑन डिजिटल सर्विस, ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है इकोनॉमी कंटेक्स्ट में भी। और क्या is there a possibility of trade war again, ये थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, इस पर भी एक कंसेप्ट आपका क्लियर होता है, तो ये टॉपिक आपका इकोनॉमी के लिए इंपॉर्टेंट है। ब्लैक कार्बन के ऊपर एक वर्ल्ड बैंक की स्टडी पब्लिश हुई है, सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इसका क्या इंपैक्ट पड़ रहा है खासतौर से हिमालयन रीजन, काराकोरम रीजन पर। तो यहाँ पे जोग्राफी का प्रश्न बनता है, एनवायरनमेंट का प्रश्न आपके लिए फ्रेम होता है, मेंस के लिए एक ये प्रश्न आपका बन जाता है। ट्रिक कंसेंट ऑफ व्हाट्सअप, तो ये जो व्हाट्सअप है ये टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी वर्सेस प्राइवेसी, और आपका पॉलिटी से रिलेटेड टॉपिक भी बन सकता है। जीएस पेपर थ्री में भी प्रश्न इसमें बन सकता है। Kedarnath case in the context of journalist, वो अभी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया है आ, कि जो सेडिशन चार्जेस हैं जर्नलिस्ट के ऊपर आ, उनको जर्नल जर्नलिस्ट पर इम्पोज नहीं करना चाहिए। तो केदारनाथ केस हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद आपकी प्रीलिम्स बूस्टर है, तो इसमें चार टॉपिक्स हैं, फोर टॉपिक्स हैं that we are going to discuss. So कुछ टॉपिक्स आपके वेबसाइट से भी लिए गए हिंदू के। So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. IAS exam की तैयारी कर रहे हैं, अनअकैडमी से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर से जुड़े। सा, आ, सारे जितने भी सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने हैं सबकी आपकी लाइव क्लासेस कंडक्ट होती हैं। अगर आपसे क्लासेस मिस हो जाती हैं तो लाइव क्लासेस जो अगर आपकी मिस हो जाती है तो आप रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हैं। एग्रीकल्चर ऑप्शनल आपका शुरू हो रहा है जुलाई फाइव से और जुलाई टेन से पेपर टू स्टार्ट हो रहा है। इसका दस जून से, टेंथ जून से फ्री में अनअकैडमी का, अनअकैडमी के अंदर I am starting the course also, तो आप लगभग फिफ्टीन सिक्सटीन डेज क्लासेस कर सकते हैं। इसमें हम कुछ एडवांस टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, लगभग फिफ्टी टू सिक्सटी टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। ये सारे टॉपिक्स आपके सिलेबस में हैं तो आपके ये भी कवर भी हो जाएंगे। और उसके बाद आप जुलाई फाइव और टेन से ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी आपके ऊपर है। आ, तो ये टेंथ जून से आपका शुरू होगा, क्लास ग्यारह बजे होगी, लिंक मैं आपसे शेयर कर दूंगा। फ्री क्लास होगी, करंट अफेयर की क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं जो कि हर महीने लॉन्च होती हैं। अनअकैडमी डॉट कॉम में जाके एस पी लाइव कोड आप यूज़ कर सकते हैं, प्लस आइकॉनिक का बेनिफिट उठा सकते हैं। आ, अभी ऑफर भी चल रहा है, मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर है, प्रिंटेड नोट्स आपको मिलेंगे। तो अभी भी अपॉर्चुनिटी है कि अगर आप अभी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो इसमें आपके कई सारे बेनिफिट है। The code that you have to use is that is S P L I V E, इस कोड का आप इस्तेमाल करके ज्वाइन कर सकते हैं। जितने बैच कोर्सेस हैं मेरे द्वारा कोर्सेस हैं, मतलब पूरे प्लेटफॉर्म साल दो साल के अंदर जो भी कुछ आएगा, जितने टाइम की ड्यूरेशन का आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं वो सब आप एक्सेस कर सकते हैं। सो आप इसका बेनिफिट ज़रूर से उठाएं। Unacademy Combat का भी आप हिस्सा ज़रूर से बन सकते हैं। If you are scoring good rank तो उसमें भी आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। ये संडे को होता है ग्यारह बजे। Use the code S P L I V और आप इस पर अपना uh, जो टेस्ट है वो दे सकते हैं और जो रैंक है उस बेसिस पर आ, आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगी। तो यहाँ पे अगर आप पेज देखो एडिटोरियल का, सो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं, ये इंपॉर्टेंट नहीं, ये इंपॉर्टेंट नहीं। कुछ टॉपिक्स हमने ऑलरेडी आईटी रूल पर एक डिस्कशन है, ऑलरेडी डिस्कस किया है। तो काफ़ी सारे आ, जो आर्गूमेंट्स हैं, टॉपिक्स लगातार चलते जा रहे हैं, खासतौर से आईटी रूल को लेके। तो पूरा वन वीक से वी आर डिस्कसिंग, तो बहुत सारे आर्गूमेंट्स, बहुत सारे एंगल्स हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है। यहाँ पे ये अच्छा टॉपिक है, इसको आगे चल के हम लोग डिस्कस करेंगे। ये डिजिटल टैक्स टसल, ये एक नया कंसेप्ट भी आपका आ रहा है डिजिटल टैक्स टसल के बारे में, और ये इस पर इंडिया भी काफ़ी अफेक्ट होगा, इकोनॉमी का टॉपिक है। So we will discuss this topic. So let's start. जो टॉपिक्स हैं, पहला जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स है, एसडीजी इंडेक्स है, उसके बारे में जानते हैं। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट जहाँ पीपल, प्रॉफिट और प्लैनेट तीनों का ध्यान रखना है, इस पर काफ़ी ज़्यादा हमेशा से एम्फेसिस भारत ने किया है। और इस समय जो भी प्रॉब्लम्स आपकी आ रही हैं, चाहे वो पेंडेमिक की हो, चाहे क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग या फ्रिक्वेंट जो फ्रिक्वेंट जो डिज़ास्टर देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो ड्रॉट हो, चाहे वो साइक्लोन्स हो, बहुत सारी जो डिज़ास्टर्स देखने को मिल रहे हैं, तो इसको रोकने के लिए कई सारे प्रयास करने की ज़रूरत है। और उस कंटेक्स्ट में कई आ, कई सारे जो प्रयास हैं वो किए भी जा रहे हैं कई सारे देशों के द्वारा। सो यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स जो कि किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, नीति आयोग के द्वारा ही ये आपका लॉन्च किया गया। जैसे जो ये एसडीजी गोल्स हैं, जिसे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स कहते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स कहते हैं, इन गोल्स को आपको ट्वेंटी थर्टी तक अचीव करना है। यूनाइटेड नेशंस के ये गोल हैं। अब ये गोल्स आप ज़रूर से याद रखो। देखो क्या होता है कि प्रीलिम्स में तो प्रश्न जो भी आएगा, जैसे कई बार मैच द फॉलोइंग या वो तो आपको पता ही होना चाहिए, लगभग ये सेवनटीन गोल्स हैं। आ, इसकी एक पीडीएफ भी है, अगर आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा। दो तीन पेज का पीडीएफ है, यूनाइटेड नेशन की वेबसाइट पे भी आपको ये मिल सकता है। और वैसे इन जनरल भी अगर आप टाइप करेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स तो आपको ज़रूर से मिलेंगे। उसमें क्या है कि जैसे मान लो गोल वन है related with poverty, no poverty, फिर दूसरा गोल है जीरो हंगर। इसी तरीके से ये जो गोल्स हैं, ये गोल्स अगर आप अपने सिलेबस को एनालाइज करोगे, जी एस टू को और जी एस थ्री के सिलेबस को, तो किसी न किसी पोर्शन से कोई ना कोई गोल लिंक्ड है। तो जब भी आप कुछ लिखते हो, सपोज करो आप कुछ लिखते हो आ, तो वहाँ पे एज अ सजेशन, आर्गूमेंट के रूप में आप आ, इन गोल्स को मेंशन कर सकते हो कि अगर हम ऐसा करेंगे तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, इसको हम अचीव कर पाएंगे। तो ये बहुत अच्छा एक आपके आंसर को एनरिच करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। दूसरा क्या है, जिस पीडीएफ की मैं आपको बात कर रहा हूँ वो पी, वो पीडीएफ में एक लाइन हेडलाइंस टाइप दी हुई है। मतलब जैसे अगर आप नो पॉवर्टी और इसके नीचे आपकी हेडलाइन सा दिया हुआ, फिर एक्सप्लेनेशन दिया हुआ, वो जो हेडलाइन लिखी हुई है वो आपको बहुत जगह ऐसे में काम आएगा लिखने में, और कई सारे जो क्वेश्चंस हैं उस पर आप उसको यूज़ कर सकते हो। क्योंकि इसमें देखो क्लाइमेट से, वाटर से, इंडस्ट्री से, अर्बनाइजेशन से, वुमेन से रिलेटेड बहुत सारे जो जो गोल्स हैं अलग अलग एरियाज से ये आपका डील करते हैं, तो इसको आपको ज़रूर से ध्यान में रखना है। अगर इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स की बात किया किया जाए तो देखो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं हमें ट्वेंटी थर्टी तक अचीव करना, मतलब पूरे जो पूरे जो कंट्रीज़ हैं, जो यूनाइटेड नेशंस यूनाइटेड नेशन की मेंबर कंट्रीज़ हैं, उनको ये गोल्स अचीव करने हैं बाय ट्वेंटी थर्टी। ट्वेंटी थर्टी तक आपको ये गोल्स आपके अचीव करने हैं। अब हम किस तरीके से इन गोल्स पर आगे बढ़ रहे हैं, इसको जानने के लिए नीति आयोग ने एसडीजी इंडेक्स को लॉन्च आपका किया था। सो, पहली बार ये जो इंडेक्स पब्लिश हुई थी दिसंबर 2018 में, तो ये प्रीलिम्स का फैक्ट आपके लिए हो सकता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। और मेन एम क्या है कि किस तरीके से जो स्टेट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, वो अलग अलग जो इंडिकेटर्स हैं जो कि डिसाइड और डिफाइन किए गए हैं नीति आयोग के द्वारा, जो कि विद इन ये जो 17 गोल्स हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के, इसी के अंदर हैं। सो जो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज हैं वो किस तरीके से परफॉर्म कर रही हैं, तो एक दूसरे के बारे में जानकारी होना, साथ में लोगों को पता चलेगा, जैसे जो जागरूक लोग हैं, जो अवेयर हैं, थोड़ा पढ़ते लिखते भी हैं, तो उन्हें भी पता चलेगा कि मेरा जो स्टेट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स में किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है। प्लस जो डेटा शेयर किया जाएगा तो स्टेट गवर्नमेंट्स को भी जानने को मिलेगा कि उन्हें किस प्रकार से और किस डायरेक्शन में और कार्य करने की ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ें आपकी बेनिफिट होंगी। और सबसे इंपॉर्टेंट ये भी है कि ये हमें एक डायरेक्शन पर लेकर जाएगा जिससे कि we can contribute we can contribute in overall achievement of sustainable development goals by 2030। ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। ये जो इंडेक्स है it has been developed in collaboration with United Nation in India. तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है, कब पहला पहली बार आपका आया है और आ, उसके बाद किस किस partnership in collaboration with United Nation in India, और ज़्यादातर कई सारे नेशनल और sub national level in the country's journey towards meeting the global goal and targets. तो मेन जो जैसा मैंने आपको कहा कि एम यही है कि हमारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं, उसको मेज़र करने का काम सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स या एसडीजी इंडिया इंडेक्स के द्वारा किया गया। तो यहाँ पे SDG India index and dashboard 2021 partnership in the decade of action, तो ये आपका इस बार का टाइटल है, जो third edition of index report जो पब्लिश हुई है उसका जो टाइटल है वो ये है। ये भी प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ तक तो एटलीस्ट आपको याद होना चाहिए, ये जो टाइटल है ये ज़रूर से याद होना चाहिए। साथ में आपको ये जो पहली बार आ, पहली बार जब पब्लिश हुआ था ये इंडेक्स, ये याद होना चाहिए। और इस बार का इंडेक्स कौन सा है, तो I think third edition जो है वो आपका आया है। सो, यहाँ पे India saw significant improvement in sustainable development goal related to the clean energy. हमारा जो ओवरऑल परफॉर्मेंस देखा जाए क्लीन एनर्जी में, अर्बन डेवलपमेंट में, हेल्थ में, ये हमने अच्छा परफॉर्म किया इन 2020।
In comparison. यहाँ पे जो परफॉर्मेंस होता है वो रिलेटिव परफॉर्मेंस होता है कि पहले हमने क्या किया और अब हम क्या कर रहे हैं। अगर सपोज करो किसी दूसरी कंट्री से कंपेयर करें जो बहुत डेवलप्ड देश हैं, तो हो सकता है कि हमारा परफॉर्मेंस कंपेरेटिवली कम हो, लेकिन जब हम अपने परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो that is based कि हमारा पास्ट में कैसा था और अब हम किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। कुछ जो डिक्लाइन देखने को मिला है वो इंडस्ट्री, इनोवेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर। अगर आप इन एक एक पॉइंट्स को देखोगे तो ये सब पार्ट हैं जो एस डी जी गोल्स हैं। एस डी जी गोल्स आपको ज़रूर से याद होना चाहिए। पर्पस क्या है ये मैंने आपको बताया। इसके अलावा नीति आयोग ने ये लॉन्च किया 2018 में। मेनली जो स्टेट्स यूनियन टेरिटरीज़ हैं उनको पता चले कि एसडीजी गोल्स में किन किन एरियाज़ में उनका क्या क्या अचीवमेंट रहा है, एक दूसरे के अचीवमेंट के बारे में जानकारी मिलेगी और आपस में कंपटीशन भी होगा। तो ये एक एग्जांपल भी आप कोट कर सकते हो related with competitive federalism. Competitive federalism जहाँ पे स्टेट्स आपस में Uh, कुछ एक पॉजिटिव अचीवमेंट के लिए कॉम्पीट भी कर रहे हैं। सो कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म का आइडिया भी यहाँ पे आप कोट कर सकते हो। Index of sustainable development goals, ये ये लाइन भी आप याद करो कि सामाजिक, आर्थिक और एनवायरनमेंट पैरामीटर्स पर हमारा किस तरीके से परफॉर्मेंस रहता है अलग अलग स्टेट्स का, वो ध्यान में रखना। तो यहाँ पे केरला ने टॉप रैंक स्कोर की, ये प्रीलिम्स का फैक्ट आपको याद रखना है। अब अलग अलग गोल्स में अलग अलग स्टेट्स का परफॉर्मेंस है, जैसे टॉप स्टेट्स कौन कौन से हैं। ओवरऑल देखोगे तो ओवरऑल आपका केरला, ओवरऑल आपको याद रखना है, एक एक पे याद नहीं रहेगा। नो पॉवर्टी में जैसे तमिलनाडु है, जीरो हंगर पे केरला है, गुड हेल्थ और वेलबींग में गुजरात है, क्वालिटी एजुकेशन में केरला है, जेंडर इक्वालिटी में छत्तीसगढ़ है, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन में गोवा है, डिसेंट वर्क और इकोनॉमिक ग्रोथ में हिमाचल प्रदेश है, इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर में गुजरात है, रिड्यूस्ड इनइक्वालिटी में मेघालय है, उसके बाद सस्टेनेबल सिटीज़ एंड कम्युनिटीज़ में पंजाब है, रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन त्रिपुरा है, क्लाइमेट एक्शन में उड़ीसा है, लाइफ बिलो वाटर में उड़ीसा है, लाइफ ऑन लैंड पे अरुणाचल प्रदेश है, peace justice and strong institution में उत्तराखंड है। तो ये अलग अलग स्टेट्स का जो परफॉर्मेंस है अलग अलग गोल्स में टॉप स्टेट्स कौन से हैं, वैसे इतने सारा याद नहीं रहेगा आपको, लेकिन एक बार थोड़ा सा नज़र डाल के रखना है। और जो सबसे टॉप परफॉर्मेंस है ओवरऑल वो है केरला का, ये आप जरूर, ये ज़रूर से आपको याद रखना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है journalist need protection against sedition charges. तो लगातार पॉलिटी का जो एक बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए टॉपिक बनकर आ सकता है और जो फ्रेम भी आपके लिए क्वेश्चन हो सकता है that is related, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहले जो हम लोग डिस्कस भी कर रहे हैं प्राइवेसी और IT rules के बारे में लगातार, और एक जो है सेडिशन से रिलेटेड है, कंटिन्यूसली टू थ्री डेज से we are discussing about the sedition. और अभी हाल में ही ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी इस चीज़ को हाईलाइट किया है कि journalist need protection against sedition charges. देखो uh, जब हम अपने डेमोक्रेसी की बात करते हैं So when you talk about Indian democracy, Indian democracy में जो पिलर्स हैं, किसी भी डेमोक्रेसी में जो मेजर पिलर्स होते हैं, जैसे एक तरफ आपके, एक तरफ आपका लेजिस्लेचर हो गया, एक तरफ आपका एग्जीक्यूटिव हो गया, एक तरफ आपका जुडिशरी हो गया और एक, एक तरफ जो है वो आपका मीडिया हो गया। तो लेजिस्लेचर है, एग्जीक्यूटिव है, जुडिशरी है और मीडिया। मी, मीडिया को फोर्थ पिलर कहा जाता है। ऑल्दो उसमें काफ़ी सारी डिबेट आपकी लगातार होती रहती है, लेकिन यहाँ पे जो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पब्लिक <clears throat> पब्लिक और सरकार, मतलब एग्जीक्यूटिव या लेजिस्लेचर की अगर आप बात करो, उनके बीच में जो ब्रिज का कार्य करता है दैट इज़ मीडिया। अब इस मीडिया में भी अलग अलग डिफरेंट फॉर्म ऑफ मीडिया होती है, जैसे आपके प्रिंट मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, आज के सामने में आज के टाइम पे डिजिटल मीडिया है, बहुत सारे। और इन मीडिया में अलग अलग एंकर्स हैं आपके, अलग अलग जर्नलिस्ट हैं जो काम करते हैं, उनका डिफरेंट आपका ओपिनियंस है, उनका डिफरेंट आइडियोलॉजिकल इंक्लिनेशन है। जैसे अगर आज के समय में भी अगर आप टीवी देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये आ, किस आइडियोलॉजी के साथ काम कर रहा है। आपकी जिस तरीके की आइडियोलॉजी होगी आप उसी हिसाब से आप उस चैनल को फॉलो अप करोगे। लेकिन यहाँ समझना क्या है कि जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है वो डेमोक्रेसी के अंदर मेंटेन करना चाहिए। जैसे कई लोग होंगे जो सपोज करो सपोज करो गवर्नमेंट को सपोर्ट करेंगे, कई लोग होंगे जो कोई पॉलिसी है उस पॉलिसी को क्रिटिसाइज़ करेंगे। तो दोनों ओपिनियंस मैटर करते हैं। जैसे अगर किसी चीज़ के पॉजिटिव का भी आपको पता होना चाहिए, किसी चीज़ का नेगेटिव का भी आपको पता होना चाहिए। जैसे कोई पॉलिसी लेकर आया जाता है तो उसमें कई सारे नेगेटिव्स हैं, कई कंसर्न हैं, तो उसको भी सामने लाना ज़रूरी है, और कई सारे पॉजिटिव्स हैं उसको भी सामने लाना ज़रूरी है। तो ये दो डिफरेंट सेक्शंस जो हैं वो वर्क करते हैं। आज के समय में भी अगर आप देखोगे तो मीडिया भी पूरे तरीके से पोलराइज्ड है, लेकिन इन जनरल अगर आप देखो तो आपको ये पोलराइज्ड मीडिया की वजह से दो डिफरेंट ओपिनियंस भी साथ में मिल रहे हैं। उसको किस तरीके से यूज़ करना वो एक अलग डिबेट आपका आ, बन जाता है। किसी भी डेमोक्रेसी के अंदर ये जो डिफरेंस डिफरेंट ओपिनियंस हो वो मेंटेन रखना चाहिए। अब सपोज करो कि अगर कोई क्रिटिसाइज़ करता और एक्सट्रीम क्रिटिसिज्म है, है ना, कोई आपको जो है क्रिटिसाइज क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है और वो एक्सट्रीम क्रिटिसिज्म है, गवर्नमेंट की पॉलिसी सपोज करो रिलेटेड विद द पैंडमिक और government policy related with something else, और ये जो क्रिटिसिज्म है वो एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ क्रिटिसिज्म है। सो, ये जो क्रिटिसिज्म है it will not be equivalent to sedition. इसको ऐसा नहीं, जैसे अभी आंध्र प्रदेश में आ, का केस था जिसमें कुछ तेलुगु चैनल्स थे और वहाँ पे फिर सेडिशन चार्जेस लगाए गए थे। अभी कल या परसों हम लोगों ने डिस्कस किया था, जिसको ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने हाईलाइट किया कि ये सही नहीं है और ये सेडिशन चार्जेस आपके हटाए जाए। इसी को ध्यान में रखते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक जो जर्नलिस्ट हैं उनके ऊपर जो सेडिशन चार्जेस लगाए गए हैं उसको भी डिसअप्रूव किया है कि ये ऐसे सेडिशन चार्जेस आपके नहीं लगने चाहिए। तो यहाँ पे हाईलाइट किया गया है कि जर्नलिस्ट के पास राइट है टू क्रिटिसाइज इवन ब्रूटली, मतलब सरकार को पूरे तरीके से क्रिटिसाइज करने का जो राइट है। अब देखो जो क्रिटिसिज्म है उसका कितना लेवल है ये डिपेंड करता है। जैसे क्रिटिसिज्म है, क्रिटिसिज्म एक लेवल तक होगा, बहुत हायर लेवल तक होगा, although criticism should be based on certain facts. ऐसा नहीं कि मतलब ऐसे ही सिर्फ ओपिनियन ही हम दे रहे हैं। तो ज़रूरी ये है कि जो क्रिटिसिज्म है इवन ब्रूटली है, it will not be equivalent to sedition. आप एग्री या डिसएग्री कर सकते हो with that kind of criticism, but it will not be equivalent to sedition. ये पॉइंट हाईलाइट किया गया। तो free speech of journalist should be protected, ये बहुत ज़रूरी है। अगर जर्नलिस्ट, जो भी जर्नलिस्ट हैं, अगर उनकी जो फ्री स्पीच है उसमें एक लिमिटेशन लगा दी जाएगी तो ओवरऑल जो अकाउंटेबिलिटी है गवर्नमेंट की वो भी कई हद तक अफेक्ट हो सकती है। ये बहुत ज़रूरी है। सो यहाँ पे ऑनेस्ट और रीजनेबल क्रिटिसिज्म प्रोवाइड करना किसी भी चीज़ के लिए, जैसे आ, कोई भी पॉलिसी हो, कोई भी सरकार के द्वारा स्टेप हो या समाज में कुछ भी चल रहा हो, तो उसके प्रति जो ओपिनियन रखा जाता है, रीजनेबल, ऑनेस्ट और रीजनेबल क्रिटिसिज्म है, उसको मेंटेन करना ज़रूरी है। तो केदारनाथ जो केस है 1962 का, अ, अभी हमने कुछ दिन पहले भी डिस्कस किया था, इसमें भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने हाईलाइट किया था कि अगर किसी एक्ट, सरकार के किसी सरकार के किसी एक्ट या किसी एजेंसी या लोगों के कंडीशंस पर या किसी एक्ट के कैंसिलेशन पर, किसी लॉ के ऊपर अगर कोई स्ट्रॉन्ग कमेंटिंग करता है या कमेंट करता है और उसकी वजह से कोई ऐसा वायलेंस नहीं होता। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप सरकार की पॉलिसी है, सपोज करो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, अब इसमें काफ़ी सारी कमियां हैं, सपोज करो इसमें काफ़ी सारी कमियां हैं, तो यहाँ पे जब काफ़ी सारी कमियां हैं तो उस प्रोविज़न को हाईलाइट करते हुए और आप बता सकते हो कि देखो ये ये प्रोविज़न है और इसमें ये ये कंसर्न है, तो ये एक क्रिटिसिज्म हो सकता है। सो अगर कोई इस पर कमेंट कर रहा है, it will not be equivalent to sedition, simple सा पॉइंट है। लेकिन दूसरा पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना, दूसरा पॉइंट क्या है, अगर आप 1962 का केदारनाथ केस वर्डिक्ट को ध्यान से समझो कि इसका मतलब ये नहीं कि जैसे एक प्रोविजन दिया हुआ है और उस उसके प्रति मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करके और दूसरों को एक प्रकार से कि जैसे एक ऐसा मैसेज सर्कुलेट करना जिससे कि फियर लोगों तक पहुंच लोगों तक पहुंच जाए और वहाँ पे रायट्स और वायलेंस हो जाए, ऐसा नहीं करना। इसका कोई फ्रीडम नहीं है। यहाँ पे जो फ्रीडम है कि जैसे कोई लॉ है, फार्मर से जो फार्म फार्म्स बिल है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, बहुत सारे ऐसे एक्ट और बिल्स हैं जिस पे डिफरेंस ओपिनियन डिफरेंट ओपिनियन हो सकता है। जब डिफरेंट ओपिनियन आपका होता है तो उस डिफरेंट ओपिनियन को आप सामने रख सकते हैं, ये एक राइट भी है और इस राइट को, जर्नलिस्ट के इस राइट को प्रोटेक्ट करना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके इंपॉर्टेंस के बारे में 1962 के केदारनाथ केस में भी हाईलाइट किया गया था। लेकिन ये ध्यान में रखना है कि जब भी आप किसी एक्ट को क्रिटिसाइज़ करें, अपने ओपिनियन को सामने रखें, तो उसकी वजह से वायलेंस ना हो या पब्लिक ऑर्डर जो है वो ख़राब नहीं होना चाहिए, ये भी हमें इंश्योर करना है। ये भी बहुत बड़ी आपकी जिम्मेदारी बन जाती है। सो 1962 judgment said section 124A of Indian Penal Code was intended only to punish subversion of lawfully established government through violent mean. तो ये बहुत ज़रूरी। अब देखो इसमें अगर आप चीज़ों को लिंक करने का कोशिश करो, सपोज करो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, सपोज करो फार्मर फार्म बिल्स हैं, ये अलग अलग बिल्स हैं। अब इसमें अगर कोई ओपिनियन सामने रख रहा है, क्रिटिसिज्म है, डिस्कशन है, तो ये क्या जो लॉज हैं, लॉज के जो फ्लॉज हैं वो पता चलते हैं और उसके इम्प्रूवमेंट के लिए हम कार्य करते हैं। लेकिन ये भी हमें इंश्योर करना है कि अगर इन लॉज से रिलेटेड या कोई दूसरे लॉज से रिलेटेड हम प्रयास करें, लोगों को ऐसा इकट्ठा करने की कोशिश करें या फिर कुछ ऐसे स्टेप्स लें जिससे कि जो इस्टेब्लिश्ड गवर्नमेंट है, लॉफुली इस्टेब्लिश्ड गवर्नमेंट है, उसको हटाने की कोशिश करें, है ना, किसी वायलेंट मीन के माध्यम से, तो वो आपका it will be equivalent to sedition. ये पॉइंट हमें सिर्फ ध्यान में रखना है। लेकिन अगर कोई कमेंट करता है, अपने व्यूज रखता है, that will not be equivalent to sedition. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और जब भी आप इस पे अपने आंसर लिखते हैं तो इन पॉइंट्स को ज़रूर से हाईलाइट करने की ज़रूरत है। ठीक है, ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको ज़रूर से हाईलाइट करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट टॉपिक है, this is again related with this topic is related with WhatsApp. So इसमें कुछ जो पॉइंट्स हाईलाइट किए गए हैं उसको डिस्कस करते हैं। आ, ये छोटी सी न्यूज़ आपकी फ्रंट पेज पे भी आई है और यहाँ भी WhatsApp is indulging in anti user practices government के द्वारा आपका हाईलाइट भी किया गया है। ठीक है, so WhatsApp is indulging in anti user practices government, ये डिबेट चल रहा है। ये देखो क्या होता है जब किसी भी डेमोक्रेसी में डिबेट चलता है, बहुत अच्छी बात है। डेमोक्रेसी का डेमोक्रेसी का ये एडवांटेज ही यही, सबसे बड़ा एडवांटेज ही यही है कि यहाँ पे जैसे for example if I am saying something, कई बच्चे बहुत अच्छा कमेंट लिखते हैं, डिफरेंट ओपिनियन लिखते हैं कि नहीं सर आपने जो ये चीज़ बोली है इसमें ऐसा भी हो सकता है। ये बहुत अच्छी चीज़ है। जब आप uh, कोई व्यू पॉइंट को सुनते हो तो ज़रूरी नहीं कि आप सिर्फ उस उसी व्यू पॉइंट को कैरी करो। व्यू पॉइंट अगर आप किसी के सुनते हो तो वहाँ पे वो व्यू पॉइंट्स आपकी थिंकिंग को एक डायरेक्शन में लेकर जाती हैं। लेकिन ये भी इंश्योर करना है कि हो सकता है कि आप उस व्यू पॉइंट से थोड़ा सा डिसएग्री करें, और जब डिसएग्री करें तो बहुत ही लॉजिकल सेंस में लॉजिकल सेंस में आप अपने व्यूज़ को हमेशा सामने रख सकते हो। ये बहुत अच्छा रहता है। इसमें क्या होता है, ऐसे डिस्कशन से आपको डाइवर्सिफाइड व्यू पॉइंट मिलता है। तो जैसे हमने IT rule के बारे में बहुत सारा एक हफ्ते से कंटिन्यूस बेसिस पर डिस्कशन चल रहा था, और यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी है। अब देखो प्राइवेसी के बारे में मैंने एक कुछ दिन पहले आपसे एक बसंती अप्रोच के बारे में डिस्कस किया था, तो जो बच्चों ने उस सेशन को देखा होगा तो उसमें एक्सप्लेन भी मैंने किया था व्हाट इज़ बसंती अप्रोच। खासतौर से डेटा प्राइवेसी की जब आप बात करते हो, बसंती अप्रोच मैं थोड़ा सा ब्रीफ में आपको बता देता हूँ। जैसे आपने अगर शोले मूवी देखी होगी तो उसमें जब जय और वीरू बाहर निकल कर आते हैं तो उनको टांगे में लेकर बसंती जाती है और वहाँ पे रास्ते में बहुत सी बातें जो है बसंती के द्वारा की जाती हैं, अपने बारे में, अपने नाम को बताया जाता है सब कुछ। और उसके बाद फिर बसंती कहती है कि कहती है कि आप लोगों ने मेरा नाम नहीं पूछा है, तो अमिताभ बच्चन कहते हैं कि हाँ बसंती आपका नाम क्या है, तो बसंती कहती है मेरा नाम बसंती है। तो देखो प्राइवेसी जो है कहीं हम इस तरीके से तो नहीं सोच रहे हैं प्राइवेसी, सारा डेटा हम शेयर कर रहे हैं विद द प्राइवेट कंपनीज, और जो पर्सनल डेटा हर चीज़ हम सोशल मीडिया पे शेयर कर रहे हैं, still we are concerned about the privacy part. तो यहाँ पे सबसे ज़रूरी प्राइवेसी को इंश्योर करने के लिए, अगर आप एक इल्यूशनरी प्राइवेसी की बात करते हैं तो यहाँ पे हमें ये इंश्योर करना है कि आप ऑलरेडी जो डेटा आपका है that is not not secured. Why the data is not secured, reason is कि हमारे देश के अंदर कोई डेटा प्रोटेक्शन लॉ है ही नहीं। तो सबसे पहले अगर प्राइवेसी इंश्योर करनी है तो प्राइवेसी इंश्योर करने के लिए आपको डेटा प्रोटेक्शन जो है लॉ लेकर आना जरूरी है। उसके बाद जैसे डेटा लोकलाइजेशन, इस पर भी हमें फोकस करना जरूरी है। कई बच्चे कहते हैं कि एक बहुत अच्छा पॉइंट रखा कि जैसे we also talk about digital sovereignty, digital sovereignty और एक ये भी कंसेप्ट है शेयर्ड सोवेनिटी। जैसे अगर भारत का डिजिटल स्पेस है तो इंडिया के रूल्स, इंडिया के नॉर्म्स, इंडिया के लॉज, इंडिया का संविधान लागू होना चाहिए। तो यही डिजिटल स्पेस में जब आप ये इंश्योर करोगे that will be digital sovereignty. अब कहा गया कि इसको शेयर्ड सोवेनिटी भी देख सकते हैं, मतलब शेयर्ड सोवेनिटी मतलब अलग अलग डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशंस आपके यूएसए के भी नॉर्म्स लगेंगे डिजिटल स्पेस में, इंडिया के भी नॉर्म्स लगेंगे ज़रूरत के हिसाब से। सो यहाँ पे समझना ये है कि जब आप डिजिटल स्पेस की बात करते हो और उस डिजिटल स्पेस में प्राइवेसी की बात करते हो तो जब तक कोई लॉ ऑलरेडी एग्जिस्ट नहीं करेगा तब तक आपकी प्राइवेसी प्रोटेक्ट नहीं हो सकती है इन जनरल। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने आपको ये कंसेप्ट बसंती अप्रोच वाला बताया, ये एक रियलिटी रहेगी कि आप ऑलरेडी सब कुछ शेयर कर रहे हो और अगर आप शेयर भी नहीं कर रहे हो तो वहां पे आपका कंसेंट लिया जाएगा। जैसे प्राइवेसी जो पॉलिसी है, जो प्राइवेसी पॉलिसी है व्हाट्सएप की, प्राइवेसी पॉलिसी जो व्हाट्सएप की यूज़ की गई है, जो चेंजेस किए गए थे, तो उसमें आपको कंडीशन दिया जाएगा कि आप या तो यूज़ करो या छोड़ दो। अब आप ये सोचोगे कि मेरे पास और ऑप्शन नहीं है। जैसे मान लो किसी ऐप को आप डाउनलोड करते हो, जब आप किसी ऐप को डाउनलोड करते हो तो उसमें रहता है कि आप अलाउ करो कि आपका फ़ोन का जो भी गैलरी है उसको वो एक्सेस कर सके और भी कई प्रकार के डेटा जो है वो आपके एक्सेस कर सके।
फिर उसके बाद आप कंसेंट दबाते हो और फिर उस ऐप को यूज़ करते हो। अब आपसे ये आपसे ये कहा जाए, आपके मतलब कई स्टूडेंट्स का ओपिनियन हो सकता है कि सर जो कंसेंट तो वो ले रहा है, लेकिन आप ये समझो कंसेंट ले रहा है तो कंसेंट किस चीज़ का ले रहा है। कंसेंट ये कह रहा है लेने के लिए कि या अगर आपको मेरे ऐप को यूज़ करना है तो अपना डेटा शेयर करना पड़ेगा, आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। कंसेंट इस तरीके से लेना चाहिए था कि ठीक है चलो आप ऐप यूज़ करो, लेकिन अगर वो डेटा हमसे शेयर करना है कि नहीं, ये इस चीज़ का कंसेंट दे दो। अगर आप अपने डेटा को शेयर करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते हो, इस चीज़ का कंसेंट दे दो, तो ये तो डिफरेंट चीज़ हो गई। अब उसमें आपके पास ऑप्शन ही नहीं है। जीमेल के अंदर अगर आपका डेटा सारा मतलब जा रहा है तो वहाँ पे आपको जीमेल यूज़ ही करनी है, आपके पास और कोई ऑप्शन है नहीं। तो उस सिचुएशन में क्या है, आपको अगर जीमेल यूज़ करना है तो आपको कंसेंट पर प्रेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कंसेंट बटन बनाने से प्राइवेसी प्रोटेक्ट नहीं होगी। कंसेंट बटन बना दिया और आपको वो बटन दबाना ही है, क्योंकि उसके अलावा आप जो है उसको यूज ही नहीं कर सकते। तो कंसेंट बटन दबाना is not protection of privacy. We have to ensure कि we need a law related with data protection, data localization और जो हमारे देश में डिजिटल सोवरेनिटी है उसको मेंटेन करना। तो यहाँ पे कहा जाता है, इसको कहा जाता है ट्रिक कंसेंट, इसको कहा जाता है ट्रिक कंसेंट। तो ये जो ट्रिक कंसेंट है आपके, कि आपको लगता है कि देखो इसने मेरे हाल को पूछ लिया, इसने मेरे जो है कंसेंट की बटन दबा के इसने जो है बहुत कुछ मुझसे पूछ लिया, ये मेरे कितना ख्याल रखता है, ऐसा नहीं है। वहाँ पे वो एक ऐप बना दिया और आपको उसको दबाना ही, अगर नहीं दबाओगे तो कंसेंट आपका अगर नहीं रहेगा तो आप ऐप यूज़ नहीं कर सकते हो। तो ये जो इशू है ट्रिक कंसेंट का, उसको हमें दूर करना चाहिए। और प्लस हमें जो प्राइवेसी पार्ट है उसको कैसे और अधिक प्रोवाइड किया जा सके, जो डेटा है उस डेटा पर इंडिविजुअल का होल्ड, खास तौर से जो पर्सनल डेटा है उस इंडिविजुअल का होल्ड रखना बहुत ज़रूरी है। दूसरा ओपिनियन है वो जो आईटी रूल में भी हम लोगों ने पहले डिस्कस किया था, दिस वाज रिलेटेड कि जब व्हाट्सअप कोई डेटा को शेयर करता है तो आपका लोकेशन, आपका नाम और ये सब चीज़ें, आपका जितना पर्सनल डेटा है वो शेयर। आप इस चीज़ को समझ रहे हो कि जो पर्सनल डेटा है उसको ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलना चाहिए in comparison to non personal data. Non personal data का मतलब कि आपने टाइप किया मुझे पिज़्ज़ा पसंद है, तो ये जो पिज़्ज़ा कंपनी है उनको पता चलेगा कि ठीक है आप पिज़्ज़ा खाते हो, तो आसपास की जितने भी पिज़्ज़ा है वाले हैं, तो जैसे ये फॉर एग्जांपल कि किसी एक एरिया में किसी एक प्रोडक्ट का कंजम्पशन बहुत हायर है, तो उससे रिलेटेड डेटा अगर है तो उससे रिलेटेड कोई भी यूनिट आसपास सेट हो सकती है, कोई फूड चेन आपकी क्रिएट हो सकती है अगर उसकी डिमांड बहुत हायर है। तो यहाँ पे पर्सनल डेटा का प्रोटेक्शन और अधिक इंपॉर्टेंट है। दूसरा कि जब आपका सारा का सारा जो डेटा है विथ ट्रिक कंसेंट आप अगर व्हाट्सअप को दे रहे हो और उसमें वो कह रहे हैं कि उस डेटा को हम एनक्रिप्ट करते हैं और फिर फेसबुक को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, तो फेसबुक बिना उसके डी एनक्रिप्शन के उसको यूज़ ही नहीं कर सकता है। सो, वहाँ पे किस तरीके का प्रोटेक्शन है, ये सेलेक्टिव प्रोटेक्शन ऑफ प्राइवेसी किस तरीके से वर्क करेगी, तो किस कंडीशन में और कैसे आप डेटा शेयर कर सकते हो और कैसा डेटा शेयर कर सकते हो वो बहुत ज़रूरी है। यूज़र का जो से है उसको इम्प्रूव करना या बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादातर भारत जैसे देश में जहाँ पे व्हाट्सएप के लगभग I think one bill point five billion I think user हैं, है ना, या सोशल मीडिया के मतलब लगभग काफ़ी सारे यूज़र हैं, पॉइंट फाइव के आसपास बिलियन अगर यूज़र हैं, तो ज़्यादातर users they are not digitally literate. Even जो डिजिटली लिटरेट है दे आर नॉट अवेयर कि इस छोटे से ऐप से आपके कितना पर्सनल डेटा जो है वो ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो यहाँ पे एक अवेयरनेस जनरेट करना भी बहुत ज़रूरी है। रूल्स और नॉर्म्स जो हैं वो भी लाना बहुत ज़रूरी है जिससे कि डिजिटल स्पेस को सिक्योर किया जा सके। तो ये पॉइंट भी आपका जो कोर्ट है उसमें गवर्नमेंट के द्वारा रखा गया। दूसरा देखो, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, इस पर एक बहुत अच्छा आर्टिकल लगभग हो गया होगा दो तीन हफ्ते पहले, इस पर बहुत अल्टीमेट एक आर्टिकल भी आया था और मैंने आपसे डिस्कस भी किया था about the CCI, competition commission of India. तो जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया उसने इस प्राइवेसी पॉलिसी पर इशू रेज किए थे। देखो क्या होता है कि जब आज के समय में ये जो डिजिटल स्पेस है ना, ये डिजिटल स्पेस ही मार्केट प्लेस है। डिजिटल स्पेस जिसका कंट्रोल इस डिजिटल स्पेस में है वो मार्केट को कंट्रोल करेगा। उसका कौन कॉम्पिटिटर आ रहा है उसको वो आने ही नहीं देगा, कौन आगे बढ़ सकता है कौन नहीं बढ़ सकता है, वो सब कुछ डिपेंड करेगा कि किसका किसका कंट्रोल कितना है डिजिटल स्पेस में। सो, जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है वो इंश्योर करता है कि आपके मार्केट में जो कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस हैं वो आपके मेंटेन रहे। लेकिन अगर कुछ ही लोगों का कंट्रोल डेटा के अंदर होगा या कुछ ही लोगों का कंट्रोल डिजिटल स्पेस के अंदर होगा तो उन्हीं की मोनोपोली होगी और इससे जो कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस है दैट विल बी अफेक्टेड. इसलिए कहा गया था कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा भी कि जो नई प्राइवेसी पॉलिसी है इस पर इन्वेस्टिगेशन करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है to ensure competitive practices. Next है, एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल पब्लिश हुआ है that is related with the black carbon. तो कंटिन्यूस बेसिस में जैसे आपकी कई चीज़ें जो बर्निंग होती है तो ये ब्लैक कार्बन आपके जनरेट होते हैं। फॉसिल्स की इनकम्प्लीट बर्निंग से भी आपका जो ब्लैक कार्बन है जनरेट होता है, और भी चीज़ें हैं उनकी बर्निंग से ब्लैक कार्बन जनरेट होता है। और ये जो ब्लैक कार्बन है ये आके ग्लेशियर्स पर मेल्ट हो, ग्लेशियर्स पर जमा हो जाता है और उसकी वजह से ग्लेशियर्स की लगातार मेल्टिंग हो रही है। इस पर प्रश्न भी आपके कई फॉर्म हुए हैं, कई रिसर्च आपकी पब्लिश हुई है और हिमालयन हिमालय से रिलेटेड जीएस पेपर वन के अंदर भी कई जो प्रश्न है वो आपके लिए जो है फॉर्म हुए हैं मेंस के अंदर। अब देखो ये जो ग्लेशियर, मतलब अगर आप ये बर्फ़ को देखोगे तो बर्फ़ में क्या होता है, सूरज की रोशनी जब पड़ती है तो जो सूरज की रोशनी है वो रिफ्लेक्ट होती है। इसको हम क्या कहते हैं, we call it as albedo, हम इसको एल्बिडो कहते हैं, रिफ्लेक्ट होती है। क्योंकि अगर हीट को मतलब या फिर अगर लाइट को बहुत अधिक एब्जॉर्ब किया जाएगा तो हीटअप होगा और टेम्परेचर बढ़ेगा, और टेम्परेचर बढ़ने के बाद जो ये स्नो है इसकी मेल्टिंग होगी। सिंपल सा प्रोसेस है जो आपने बहुत बार पढ़ा होगा। अब क्या होता है कि इन जनरल जो प्रॉपर्टी है स्नो की, वो प्रॉपर्टी क्या है, इस प्रॉपर्टी है कि सूरज की रोशनी पड़ेगी, सूरज की रोशनी रिफ्लेक्ट होगी, एब्जॉर्ब नहीं होगी तो मेल्टिंग नहीं होगी। अब क्या है कि ब्लैक कार्बन, हवाओं में ब्लैक कार्बन है और ये आके ग्लेशियर्स पर धीरे धीरे डिपॉजिट हो रहा है। ये कई सारी स्टडीज़ पब्लिश हुई हैं, जैसे इंडो गैंगेटिक प्लेन के अलोंग जो भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, इवन कई स्टडीज़ मतलब रिसर्च पेपर्स में पब्लिश हुए हैं कि मेडिटेरेनियन सी रीजन के अलोंग जो देश हैं वहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ है वहाँ से वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस उन उस ब्लैक कार्बन को हिमालयन रीजन में ट्रांसफ़र कर रही हैं। फिर कई स्टडीज़ कहती हैं कि इंडो गैंगेटिक प्लेन से ब्लैक कार्बन ग्लेशियर्स पर ट्रांसफ़र हो रहा है जो हिमालयन और काराकोरम रीजन पर है। अब ब्लैक कार्बन जब इनके ऊपर जमा हो जाता है तो जो लाइट रिफ्लेक्ट हो रही थी वो लाइट एब्जॉर्ब होगी। जब लाइट आपकी एब्जॉर्ब होगी तो हीटअप होगा और ग्लेशियर्स की मेल्टिंग होगी। ग्लेशियर्स की मेल्टिंग से बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ता है। अब यहाँ पे इसी पर स्टडी वर्ल्ड बैंक की आपकी पब्लिश की गई है, इसके कुछ पॉइंट्स अब उसको डिस्कस करते हैं। तो जो ब्लैक कार्बन है ये बेसिकली ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से प्रोड्यूस होता है और ख़ास तौर से ये जो ग्लेशियर्स और है या स्नो पर आके जमा हो जाता है, उससे what happens कि जो लाइट है वो एब्जॉर्ब होगी, ग्लेशियर्स हीटअप होंगे, हीटअप अगर होंगे तो उनकी मेल्टिंग होगी और कंटिन्यूस बेसिस पर अगर वो मेल्टिंग होती जाएगी तो काफ़ी सारे इश्यूज होंगे। इसको समझने की अगर आप कोशिश करो, जैसे अगर अगर आप इसको देखोगे तो ये जब ये स्नो की मेल्टिंग होगी, ग्लेशियर्स की मेल्टिंग होगी तो ये पानी बनेगा, पानी से ये इकट्ठा होगा, यहाँ पर रिवर बनेगी, आगे जाके फिर वो रिवर जैसे जैसे पानी ऐड होगा तो रिवर बड़ी बनती चली जाएगी। तो एक बार जब ग्लेशियर मेल्ट हो जाएंगे तो जो आपके आ, पानी है रिवर्स में वो एकदम से बढ़ेगा। अगर एक एकदम से ग्लेशियर तेज़ी से मेल्ट होंगे तो पानी जो रिवर्स पे है वो तेज़ी से बढ़ेगा, तो फ्लड की सिचुएशन आ सकती है। लेकिन यहाँ पे दो चीज़ों का बैलेंस मेंटेन, अगर आपके ग्लेशियर मेल्ट हो रहे हैं और ग्लेशियर बन नहीं रहे हैं तो यहाँ पे ग्लेशियर बनना भी जरूरी है। सो ग्लेशियर अगर नहीं बनेंगे तो फ्यूचर में जो सोर्स है वाटर का रिवर्स के लिए वो नहीं रहेगा और बाद में जाके रिवर्स आपकी सूख जाएंगी और इससे फिर ड्रॉट की सिचुएशन आपको फेस करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे जो रेट ऑफ रिट्रीट है हिमालयन काराकोरम और हिंदुकुश इन माउंटेन रेंजेस की बात की जाए, यहाँ पे तेज़ी से आपकी मेल्टिंग हो रही है। ऑन एन एवरेज ग्लोबल जो एवरेज है उससे भी तेज़ी से मेल्टिंग आपकी हो रही है। जैसे it estimated to be 0.3 metres per year जो rate of retreat of glacier है, मतलब ग्लेशियर बनने का जो रेट है वो कंपेरेटिवली कम है एवरेज अगर ओवरऑल अगर आप देखें अक्रॉस द वर्ल्ड. पूरे तरीके से जो करंट पॉलिसीज़ है उनको इंप्लीमेंट करना है, अगर पूरे तरीके से सही से सारी पॉलिसीज़ विद ग्लोबल कोऑपरेशन अगर इंप्लीमेंट होती हैं तो इस मेल्टिंग को रोका जा सकता है और तेज़ी से आपके दोबारा से जो ग्लेशियर्स है वो आपके बनेंगे। जो ब्लैक कार्बन है ये शॉर्ट लिव्ड पॉल्यूटेंट है। अब ये फैक्ट याद रखना प्रीलिम्स के लिए, आपके लिए प्रश्न बन सकता है identify the correct statement about black carbon. तो ये शॉर्ट लिव्ड है। शॉर्ट लिव्ड का मतलब हो गया कि ये कुछ समय एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट रहेगा। जैसे कई गैसेस हैं वो काफ़ी समय तक एटमॉस्फेयर में रहेगी, ये कुछ समय तक आपके एटमॉस्फेयर में रहेगा और सेकेंड लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है वार्मिंग के लिए आफ्टर कार्बन डाइऑक्साइड। ये आपको ध्यान में रखना है। तो ग्रीन हाउस गैसेस एटमॉस्फेयर में बहुत समय तक आपकी रहती हैं, लेकिन जो ब्लैक कार्बन है ये तुरंत आपके एटमॉस्फेयर में कुछ समय के बाद ये तुरंत आपका आ, हट जाता है या maybe due to gravitational force नीचे आपका डिपॉजिट हो जाता है। सो, कुछ मेजर्स लिए गए हैं जो कि लेना चाहिए जिससे कि जो ब्लैक कार्बन है, ब्लैक कार्बन के एमिशन को रिड्यूस किया जा सके। जैसे जो डीजल व्हीकल्स है उनका इस्तेमाल कम करना, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट करना, फ्यूल एफिशिएंसी को इम्प्रूव करना, और उसके बाद जो गैसेस हैं पेट्रोल, जो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैसेस कुकिंग के लिए इस्तेमाल करना, ये स्टोव्स और इन सब का इस्तेमाल ना करना, जो ब्रिक क्लीन टेक्नोलॉजी है उसका यूज़ करना। ब्रिक क्लीन का जैसे आपने देखा होगा कई बार जब आप ट्रेन से जाओगे तो कई सारी ऐसे ईंट के भट्टे टाइप होते हैं और उसमें चिमनी लगी होती है और बहुत धुआं निकलता है उसमें। अगर आपने कभी ट्रेन से ट्रैवल किया होगा तो आपने इस चीज़ को नोटिस किया होगा, तो उसको ब्रिक क्लीन कहते हैं। तो ऐसी चीज़ को रोक, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन कॉज करते हैं, तो ऐसा टेक्नोलॉजी बनाना जिससे कि उस एमिशन को रिड्यूस किया जा सके, उसके लिए प्रयास आपका किया जा सके। With the existing measures, water from the glacier melt is still projected to increase in absolute volume by 2014 with impact on downstream. तो जैसे अगर हम मेजर्स लेते भी हैं तो भी जो पॉसिबिलिटी है रिडक्शन की, मतलब मेल्टिंग आपकी रिड्यूस हो सकती है, लेकिन फिर भी और ज़्यादा प्रयास करने की ज़रूरत है। और अगर एक बार मेल्टिंग होती है काफ़ी ज़्यादा तो एक तो पानी का लेवल बढ़ सकता है एक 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 समय के लिए, लेकिन बाद में क्योंकि पानी बचेगा नहीं, ग्लेशियर्स आपके बनेंगे नहीं इतने ज़्यादा, तो ग्लेशियर्स जब नहीं रहेंगे तो जो रिवर्स का रिवर अलग अलग हैं, रिवर्स हैं, उनका जो सोर्स अगर नहीं अवेलेबल, वाटर जो सोर्स है वो अगर अवेलेबल नहीं रहेगा तो आगे चल के जो रिवर्स है वो पूरी तरीके से सूख जाएंगे। और उन रिवर्स पे अगर आप इमेजिन करो गंगा, यमुना, ये रिवर्स सूख जाएँ पूरे तरीके से तो क्या कंडीशन हो सकती है, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, चाहे सोसाइटी हो, चाहे वो कल्चर हो, किसी भी लेवल पे अगर आप देखो तो बहुत अधिक क्योस क्रिएट हो सकता है। ये एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे कॉलिंग अपॉन रीजनल गवर्नमेंट्स, अलग अलग जो देश हैं उनको साथ में आना, साउथ एशिया में बहुत से जो देश हैं सार्क के जो मेंबर उनको साथ में आना जर, ज़रूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है। अच्छे से जो careful planning, use of hydro powers, ये भी ज़रूरी। अब आपने बहुत बड़े बड़े हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बना दिए, अब जब आपने बहुत बड़े हाइड्रो पावर्स प्रोजेक्ट बना दिए और पानी ही नहीं रहेगा तो बाद में वो डैम सूख जाएंगे आपके, और जो वहाँ से जो आप हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की सोच रहे हो वो जनरेट ही नहीं कर सकते हो। तो ये ज़रूरी है, रिवर का फ्लो, नेचुरल फ्लो मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, और ब्रिक क्लीन टेक्नोलॉजी जो प्रूवन टेक्नोलॉजी उसको यूज़ करना भी बहुत आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है, टेक्नोलॉजी का जो यूज़ करना। तो यहाँ जो ब्रिक क्लीन है, रेसिडेंशियल जो बर्निंग है ये अकाउंट फॉर अराउंड 45 से 66% regional anthropogenic man made black carbon. मतलब ये जो ब्रिक क्लिन्स हैं या जो घरों में चीज़ें जलाई जाती हैं वो बहुत बड़ा फैक्टर्स हैं रिस्पॉन्सिबल है for the generation of black carbon. उसके बाद आपका जो रोड में डीजल फ्यूल का इस्तेमाल होता है या ओपन बर्निंग होती है वो भी कई फैक्टर्स है रिस्पॉन्सिबल। तो इसके लिए इनको रोकने के लिए हमें प्रयास करना जरूरी है। Next is related with digital services. आज के समय में ग्लोबलाइजेशन के टाइम पे बहुत सी जो डिजिटल सर्विसेज हैं उनकी आउटसोर्सिंग की जाती है। अब देश, कल जैसे मैंने आपको BEPS के बारे में we have discussed, base erosion profit shifting के बारे में हमने डिस्कस किया था। अब यहाँ पे कुछ और भी कदम लिए जाने थे लेकिन उसको वापस लिया गया है यूएसए के द्वारा, that is related with digital tax. अब इसमें जैसे फॉर एग्जांपल एक कंपनी है, एमएनसी है। अब वो जो एमएनसी है कई सारी जैसे डिजिटल सर्विसेज हैं वो डिजिटल सर्विसेज इंडिया से लिया जा रहा है। जैसे इंडिया में कई कंपनीज हैं वो डिजिटल सर्विसेज यूएसए को प्रोवाइड करेंगे, तो बहुत से digital services digital products India के द्वारा प्रोवाइड यूएसए में किया जाएगा। अब जो भी डिजिटल सर्विसेज या डिजिटल प्रोडक्ट्स यूएसए में इंपोर्ट किए जाएंगे उन पर टैक्स इंपोज कर देना, और वो भी प्रपोज किया गया था लगभग 25%। ये बहुत ह्यूज टैक्स है। तो जो हमारे पास एडवांटेज है, जो हमारे पास एडवांटेज है वो एडवांटेज हम लॉस कर सकते थे, क्योंकि आ, जैसे इंडिया में ये टैक्स लगभग 2% के आसपास है और इसको इंक्रीज़ करने की बात की जा रही है। तो ऑलरेडी इंडिया बहुत ह्यूज एक्सपोर्ट भी करता है, बहुत से ऐसे digital product digital service provide भी करता है, और अगर यूएसए के द्वारा ऐसा कोई कदम उठाया जाता है तो वो काफ़ी ज़्यादा इंडियन इकोनॉमी को अफेक्ट कर सकता है। तो ऑल दो प्रपोज तो किया गया था बट उसको वापस ले लिया गया, लगभग 25% टैक्स जो आपका डिजिटल सर्विसेज पे किया गया था। अब यहाँ पे ट्रेड वॉर की सिचुएशन की भी बात की गई थी, ट्रेड वॉर ट्रेड वॉर की सिचुएशन ना आ जाए। जैसे अगर यूएसए ऐसा कदम स्टार्ट कर देगा, अलग अलग टैक्स इम्पोज करना स्टार्ट कर देगा, तो कहीं ना कहीं इससे फिर दूसरे देश भी सेम सा पॉलिसी अपनाने लग जाएंगे, कई टैरिफ नॉन टैरिफ बैरियर्स जो है वो लगाना शुरू कर देंगे अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, और एक ट्रेड वॉर की सिचुएशन अराइज हो सकती है जो कि ओवरऑल ग्लोबल इकोनॉमी के लिए ठीक नहीं है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना, ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो यहाँ पे जो भी कदम उठाया गया यूएसए के द्वारा उसने ऑल्दो उसको वापस ले लिया, लेकिन फ्यूचर में ऐसे कदम नहीं उठाने चाहिए। तो ये जो टैरिफ प्रपोज किया गया था ये कई सारे देश जैसे ऑस्ट्रिया, इंडिया, इटली, स्पेन, इनको अफेक्ट कर सकता था। और जो ये स्टेप लिया गया है इसके पीछे जो बेसिस है वह है section 301, section 301 of trade act of 1974। इसके तहत क्या होता है कि जो यूएसए है, यूएसए का जो ट्रेड एक्ट है इसमें ये देखते हैं by United States trade representative कौन सा देश किस तरीके से कार्य करता है उनके इंटरेस्ट को अफेक्ट करने के लिए। तो डिपेंडिंग अपॉन उसमें आ, क्या कंक्लूड वो कर रहे हैं उस बेसिस पर वो आ, कई प्रकार के टैक्स इम्पोज करते हैं, मतलब अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इस प्रकार के स्टेप्स यूएसए के द्वारा लिए जाते हैं। तो सेक्शन 301 इन्वेस्टिगेशन कैरी आउट की जाती है कि कौन सा देश यूएसए को नुकसान पहुंचा सकता है, कौन सा नहीं कर सकता, कौन सा डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी अपना रहा है, यूएसए का इंटरेस्ट कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है इकोनॉमिक लेवल पे, और उस हिसाब से फिर ये कदम आपका उठाते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान रखते हैं, ध्यान रखना है। क्वेश्चन देखते हैं, consider the following statement about sickle cell disease. Sickle cell disease से रिलेटेड है। तो पहला क्वेश्चन है, it is a group of blood disorder typically inherited from a person's uh, parents. It result in an abnormality in the nutrient carrying protein hemoglobin found in red blood cells. Derive its name from the shape of the patient's red blood cells which have the configuration of the crescent moon or sickle. तो देखो ये बहुत ही आसान प्रश्न है, बट इस पर भी एक स्टडी अभी पब्लिश हुई थी एक वेबसाइट के अंदर, तो उसी पर बेस्ड आपका ये क्वेश्चन है। सो, यहाँ पे याद रखना, it results in an abnormality in the in the nutrient carrying protein. अब देखो यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा भी मतलब आप पढ़े होगे बायोलॉजी, तो हीमो हीमोग्लोबिन का काम न्यूट्रिएंट को कैरी करना नहीं है, ऑक्सीजन को कैरी करना है, ठीक है। तो ये oxygen carrying protein haemoglobin found in red blood cells, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत है। यहाँ पे लिखा न्यूट्रिएंट कैरिंग प्रोटीन, इसलिए स्टेटमेंट को ध्यान से आपको रीड करना। तो यहाँ पे ऑक्सीजन कैरिंग ऑक्सीजन कैरिंग जो प्रोटीन हीमोग्लोबिन है, बाकी दोनों स्टेटमेंट्स आपके uh, सही हैं, ठीक है। तो जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं उनके शेप में चेंजेस आते हैं जो सिकल सेल डिजीज़ को फेस करते हैं, और जो कैपेसिटी होती है हीमोग्लोबिन की टू ट्रांसफ़र द ऑक्सीजन, वो भी आपका अफेक्ट होता है। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको, ये जेनेटिक डिजीज़ है, ये भी आपको याद रखना है, मतलब पेरेंट्स से बच्चों को ट्रांसफ़र हो सकती है। Consider the following statement, the world fails to limit global heating to 1.5 degree Celsius above pre industrial level. Corals will bleach, penguins will lose their Antarctic ice floes, ये है। और उसके बाद the black headed squirrel monkey of the Amazon could be wiped out. बहुत आसान प्रश्न है, अपना थोड़ा लॉजिक लगाओ और आंसर कमेंट सेक्शन में सब लोग लिख दो, ठीक है। कमेंट सेक्शन में जरूर से इसका आंसर लिखना। बहुत ही आसान प्रश्न है कि अगर टेम्परेचर बढ़ता है 1.5 डिग्री तो कैसे अफेक्ट होंगे, सभी अफेक्ट होंगे, कौन बच के रहेगा उससे। Consider the following statement about the about reasons why agriculture didn't did not suffer the fate of the rest of the economy last year. जिस तरीके की स्थिति एग्रीकल्चर ने फेस की थी, मतलब uh, जो कंडीशंस और दूसरे सेक्टर मैन्युफैक्चरिंग सर्विस सेक्टर की थी, वो एग्रीकल्चर की क्यों क्यों नहीं थी, इसके पीछे क्या रीज़न है, इसके पीछे क्या मानसून अच्छा आया था वो रीज़न है, agriculture being exempted from the nation wide lockdown that followed the first wave of COVID one nine, availability of the labour force. तो यहाँ पे कौन सा फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है, तो यहाँ पे एक रिपोर्ट भी पब्लिश हुई थी, आ, तो उस पर बेस्ड ये दो फैक्टर्स उसमें हाईलाइट किए गए थे, तो आपको याद रखना है, एक तो मानसून है और दूसरा जो एग्जेम्प्ट किया गया था वो, तो ये दोनों पॉइंट्स आपके सही हैं। लेबर फोर्स की अवेलेबिलिटी सिर्फ फैक्टर नहीं था कि agriculture didn't suffer the fate जो रेस्ट ऑफ इकोनॉमी को फेस करना पड़ा था, तो ये दो पॉइंट्स याद रखना। नेक्स्ट देखो, consider the following statements about the global heat deaths. तो कल डिस्कस भी किया था, रिसेंटली न्यूज़ में भी था और इस पर न्यूज़ भी अभी पब्लिश हुई थी।
तो highest percentage of death, heat death caused by climate change where in the cities in North America. Sao Paulo, Brazil has the most climate related heat deaths, average 239 a year. More than one third of the world heat death each years are due directly to global warming. आपको करेक्ट बताना है, तो ये कमेंट सेक्शन में आंसर बताओ। कल ही मैंने आपसे इस पर डिस्कस किया था। सी ऑप्शन है वन टू थ्री और डी ऑप्शन है टू एंड थ्री। अगर आप सेशन लाइव देख रहे हैं तो लाइक बटन जरूर से आप प्रेस करें। मेन्स का क्वेश्चन मैं आपको ग्रुप में डाल दूंगा। इस सेशन का पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं Telegram channel SP current affairs, इस चैनल से एसपी करंट अफेयर्स से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आ, इसी चैनल में आपको लिंक मिल जाएगा जहां से आपको अपने जहां पे आप, आपको अपने आंसर को पोस्ट करना है daily dose with S dot Pandey. So Unacademy से जुड़ने के लिए आप कोड इस्तेमाल कर सकते हैं that that is S P L I V. Unacademy civil service championship का आप ज़रूर से हिस्सा बने जो कि थर्टीन जून को है। आ, इस टाइम ड्यूरेशन में इसमें अगर आप टॉप फिफ्टी रैंक लेकर आते हैं तो आपके पास मौका है कि आप गाइड किए जाएंगे UPSC CSE के टॉप मेंटर्स के द्वारा। स्कॉलरशिप आप जीत जीत सकते हैं और ये जो टेस्ट है ये आपका लाइव टेस्ट है। सो आज के लिए इतना ही। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आई रिक्वेस्ट यू ऑल कि लाइक करें, शेयर करें और लेट्स क्रैक UPSC CSE को जरूर से सब्सक्राइब करें। Thank you everyone and let's crack it.